मुझे पूर्विंदर कॉर्, Senior Faculty at Abhimanyu IAS आज हम यहां पे पंजाब civil services के लिए PYQ डिसक्स कर रहे हैं और question number 17 पे directly jump करते हम because इससे पहले वाले जो आपकी questions है वो already done है और यह 2018 का exam है student, right so question number 17 आपकी screen पे है student फटा फट से question को पढ़ो और फिर उसको attempt करो question है which of the following is not not पुछा है correctly match correctly match नहीं करता है यह पुछा है हां जी, तो answer कीजिए student फटा फट से हां जी, answer करो बच्चे हां जी, तो बताइए फिर correctly match नहीं कर रहा है, यह बताना है आपको 17 का ठीक है, तो देखिए student, कहता है mundra, mundra is for ultra mega power project बिल्कुल correct option है student, kandla tidal project है, बिल्कुल सही है सेथू समुंदरम जो है, that is hydro power project नहीं, यह गलत है this is the, यह है हमारा C project student, C project है जिसके अंदर हमें, इंडिया और श्री लंका, और इंडिया और श्री लंका, के बीच में हमें क्या बनाना है, एक हमारा C project student, ठीक है, सेथू project ठीक है, उसको connect करने के लिए अच्छा, को दर कलम, this is the nuclear project, this is right option, ठीक है, तो हमारा जो option सही mark करेंगे हम, that is option number C, ठीक है जी ओके, लेट्स फर्दर हां जी, तो 80 number question टेंट कीजी आप यहां पर, क्याता है which among the following city is called zero mile center, कौन सी ऐसी city है, student जिसको zero mile center कहा जाता है, because of its location on India's geographic center इंडिया की geographic center में एसी कौन सी city है, जिसको zero mile center कहा जाता है, student तो बताईए, कौन सी city है, बिल्कुल fact answer है, है न, SSC वेरदा में भी ऐसे questions आते हैं, student बहुती simple question है, तो बताईए, zero mile center किसको बोलते हैं हमारे नागपूर को, ठीक है नागपूर कहाँ पे हैं, माराष्टरा के अंदर ठीक है बच्चे, so let's move further 19 number question attempt कीजिए question को पढ़ने, फिर video pause करनी है फिर answer करने, ठीक है तो करो फिर हाँ जी, कैता है, what are the benefits of implementing the integrated watershed development program integrated watershed development program के benefits क्या है, ये पूछा है answer में ठीक है, हाँ जी तो बताओ कैता है, prevention of soil runoff, बिल्कुल सही चीज है, right बहुत ही, you know, आप soil runoff का मतलब होता है, आप एक तरीके से soil, you know erosion को आप क्या कर सकते हो, save कर सकते हो, right उसको बचा सकते हो, linking the countries perennial river with seasonal river, नई, ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है, perennial rivers वो होती है student, जो 24-7 ठीक है, और जैसे कि हमारा monsoon का season है, उस time पे उसमें पानी आजाते है, ठीक है, monsoon के season में ही वहाँ पे पानी आता है, otherwise वो rivers जो है, या तो उसमें पानी की quantity बहुत ज्यादा लोग होगी, या फिर वो बहुत ही ज्यादा क्या होगा student, हमारा काफी ज्यादा कम पानी उसमें फ्लो करेगा, ठीक है, next है कहता, rain water, harvesting and recharge of ground water, यह बिल्कुल correct option है, fourth है कहता, regeneration of natural vegetation, यह भी correct option है, तो हमारा सही option बनेंगा C, 1, 3 and 4, ठीक है student, see here student PYQ करने का मतलब यह नहीं है कि आप answer देखते जाओ और हो गया, student आप इस बात को समझिए कि आपको answer नहीं देखना है आपको student उसको analyze करना है right, आपको उसको analyze करना है कि हंजी हो क्या रहा है, ठीक है, question में वो किस तरीके से question put कर रहा है right, जो आप पढ़ रहे हो उसके साथ आप connect कर भी पारे हो या ऐसे कर पारे हो ठीक है, connection feel होना बहुत important है, जो भी आप पढ़ रहे हो क्या वो previous year में आपको थोड़ी बहुत help कर रहे है उसको solve करने में है, नहीं कर रहे है ऐसा ना हो कि आप जो है बस session देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो उसको आप analyzing नहीं कर पा रहे है आपको पता ही नहीं चल रहा कि question कहां से आ रहे हैं, कहां से नहीं आ रहे हैं, ठीक है, so this is not the right way तो PYQ करने का जो benefit है, उसी को मिलेगा student जो analyze कर रहे है continue, कि हैं जी question किस type से आ रहे हैं, किस तरीके से पूछे जा रहे हैं current affair के question कैसे आ रहे हैं right current oriented questions कैसे पूछे जा रहे हैं, depth में अगर question आ रहे हैं, तो कहां तक आ रहे हैं fact जो है, वो कहां तक पता होने चाहिए, कौन से ऐसे important topics हैं, जिनको मुझे बिलकुल नहीं छोड़ना है अगर आप वो भी पीछ रहे हो, तो फिर तो आप में और उनमें कोई फरक है नहीं, है न, फिर आप fail हो जाओ या वो fail हो जाएं, बात एक ही है ठीक है, तो फिर आप मेहनत और पैसा और अपना time waste मत कीजिए student, right अपना अपना कुछ और भी देख सकते है अगर आप अपने मन से नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है आप, जो मैं आपको समझाने के try कर रही हूँ, यहाँ पर पैवाई के थूँ, अगर उसको आप नहीं you know, grab कर पा रहे हैं, तो फिर इस series का कोई फाइदा नहीं है, ठीक है इसलिए मैं बहुत कम questions discuss करते हूँ, student जब भी मेरा session आते है, ठीक है, so that students को question करवाना मेरा purpose नहीं है, student only, my purpose is कि आप लोगों को यह पता चले कि PYQ जो है, वो हमारे exam में कितना ज्यादा important है, किस तरीके से वो में help करता है, right अपने topics को ready करने के लिए important topics को important, you know, आपका जो content है वो किस तरीके से prepare होता है ठीक है, ये चीज मुझे आपको बतानी है, ये मुझे आपको convey करना है mainly, okay, ठीक है students तो let's move further हंजी, तो 20 number question आपकी screen पे है, फटा फट से attempt कीजिए, student comment किया किया जी ठीक है, comment किया करो student बिना comment किया, ऐसे नहीं जाने देना चाहिए वीडियो को, ठीक है, comment किया करो student हंजी, तो question पढ़िए कहता है, which of the following pairs are correct कौन सा pair जो है, वो correct पूछा है इसने, correct पूछा है students, इसमें हमारी खेतरी, एक तो बिल्कुल correct है, तो दो सही हो गया एक हमारी बाला गाट, मैगनीज ये भी सही है, जो जावर माइन्स है that is famous for zinc not for uranium, और जो जादुगुडा माइन्स है student, that is famous for uranium ठीक है, और ये कहां पर present है, जादुगुडा माइन्स हमारी जारखंड में present है और जावर माइन्स कहां पर present है, ये present है, राजस्तान के अंदर ठीक है जी, तो correct option क्या बना 2 and 3 ठीक है जी, ओके, तो इस तरीके से आपको question करना है, factual question था आपको पता होना चाहिए, माइन्स के बारे में ठीक है, ओके तो 21 number question attempt करो कहता सेतू भारतनम project is connect which of the following transport sector, कौन से transport sector को वो connect कर रहे है, कौन से को कर रहे हैं बताओ, सेतू भारतनम वैसे तो आपको नाम से पता चल जाना चाहिए सेतू, word से हैना तो correct option is our coastal transport हना, right? okay student, so let's move further हनजी, 12 number, 22 number question attempt करो student हनजी, which of the following crops are cultivated in the equatorial region equatorial region के अंदर कौन सी crop जो है जिसको हम cultivate करते हैं बताइए जी, equatorial region का मतलब समझते हो आपने say this is our earth हाना, इसमें तीन main हमारे latitudes है student, पहला हमारा zero degree that is equator ठीक है ठीक है, यह हमारा tropic of cancer and this is our tropic of Capricorn latitude का main purpose क्या है student? latitude का main purpose है अलग-अलग climatic zones को differentiate करना जैसे कि जो आपको climate आपको equator पे मिलेगा ठीक है, वो आपको Capricorn पे नहीं मिल सकता ठीक है Cancer और Capricorn का almost आपको क्योंकि हमारी अर्थ को हमने दो स्फियर में डिवाइड किया हुआ है एक हमारा northern hemisphere यह उपर वाला equator से उपर उपर वाला ठीक है और एक हमारा southern hemisphere जो नीचे वाला है ठीक है तो latitude को हमने climate के इसाप से क्या किया हुआ है किया हुआ है जैसे जैसे我们 equator से경 siश उपर जाते जाएंगे आपका क्या होगा rainfall कम होता जाएगा ylléesodない तो students equator पे जो हमें climate मिलेगा वह में उपर नहीं मिलेगा जैसे जैसे मत पर जाते जाएंगे climate change होता जाएग अना बहुत ज्यादा वहाँ पर लॉंग टर्म विंटर रहता है ठीक है due to sun insulation right so that's why student सिहां पर आपको समझना पड़ेगा ये बात को कि जैसे जैसे आप equator पर जाओगे तो obviously अगर climate change कर रहे तो no doubt about that कि आपकी जो जो आपकी sorry ecosystem है जो आपका flora and funa है जो vegetation है वो भी तो change होगी obviously जो plants जो trees जो है जो equator पर grow कर रहे है वो temperate region में उपर जाके तो grow नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर climatic conditions कुछ अलग है right so that's why यहाँ पर आपको understood करने की जरूरत है कि जो यहाँ पर हमारे plantation होएगी वो उपर नहीं होगी और equator पर almost हमारा climate चे सेम ही है यहाँ पर right sun insulation सेम ही है तो सारी equator के उपर ठीक है almost equal मतलब same type की आपको species यहाँ फिर variety देखने को मिलेगे ठीक है अच्छा कौन कौन से कहता है rubber plantation cocoa tea sugar cane तो इसमें से correct option क्या है सारी correct options है ठीक है they all are cultivated in the equatorial region okay students ठीक है बच्चे so let's move further हाँ जी तो 23 number question पढ़िए philosophical questions है आगे political theories की उपर question है आते हैं आते हैं नहीं आते तो नहीं आते ठीक है simple as simple तो question को पढ़ो इसारीiable, सबस्सक्राव मिलाओ की पेक है कर दो तो कुश्टन पढ़ो कैता तो कुश्टन का ऑप्शन है ब्राहम लिंकन, मलकन, महात्मा गांदी, मार्टिन, लूथर किंग तो करेक्ट ऑप्शन इस यूँए डी देट इस मार्टिन, लूथर किंग ठीक है तो 24 नमबर कुश्टन पढ़िये कैता हूँ कॉइंट था फ्रेज बनल नेशनलिजम बनल नेशनलिजम जो टर्म है किसने कॉइं की थी स्टुडेंट, बताईए बताईए, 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 बताईए माइकल बिलिंग, माइकल बिलिंग, ठीक है जी तो 25 नमबर कुश्टन टेम्ट कीजी, बहुत ही सिंपल सिंपल से कुश्टन आ यहां पर, ठीक है बस आपको आते हैं तो सुडेंट आते हैं, नहीं आते तो नहीं आते हैं न, ऐस सिंपल तो पढ़िये कुश्टन को हाँ जी, तो 24 नमबर कुश्टन टेम्ट कीजी, स्टुडेंट, 24 अच्छे, 24 तो होई गया न, अपना, है न, माइकल बेलिंग करके, ठीक है तो 25 नमबर कुश्टन पढ़ो तो 25 नमबर कुश्टन पढ़ो, स्टुडेंट हाँ जी, कहता है, who coined the name, United Nation United Nation का name, किसने coined किया था, that is Franklin D. Roosevelt, I think यह सब कोई पता होता है, Franklin D. Roosevelt थे, जिन्होंने United Nation की टर्म को coined किया था, हाँ जी, 26 कुश्टन टेम्ट कीजी कहता है, which of the following is the latest member, 193rd of the United Nation, कौन सा state है student, जो 193rd हमारा लेटेस्ट मेंबर बना है, that is our South Sudan, that is our South Sudan, this is very important question student, यह repeat भी हो सकता है इवन, तो 27 नमबर कुश्टन पढ़ो student, फटा फट से, कहता है, which one होता है, following is the incorrect match, incorrect match है student between the United Nations agency and its headquarter, agency बताना है और headquarter बताना है, पहला कहता है, food and agriculture organization, Rome, बिल्कुल सही है, international labor organization, Geneva, बिल्कुल सही option है, international monetary fund, New York, नहीं, यह गलत है, this is Washington DC, Washington DC में present है, UNESCO is present in Paris, बिल्कुल सही है, तो correct option हमारा क्या बनेंगा, CIMF, IMF is present in Washington DC, जहां पर even हमारा 9-11 का attack भी हुआ था है न, यह आपको पता ही होगा students, right, okay, okay students, तो इसी के साथ मैं यह session यहां पर over करती हो, and my big announcement here is, कि from 1st December से हमारा new batch start होने जा रहा है, live batch start होने जा रहा है for Punjab Civil Services, तो आप registration कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगा, जो भी students को registration करनी है, जो अगर किसी को even query भी है, ठीक है, फिर भी आप call कर सकते हैं, उस link पे click करके आप अपनी registration कर सकते हैं for our new batch for Punjab Civil Services, यह online, offline, दोनों mode में available रहेगा student, आप recorded lectures भी लिये सकते हैं, right, इसमें आपको test series, weekly test series, current affair, CSET, सब कुछ include है, तो आप फटा फट से जाएए और registration कीजिए for our new batch, okay student, तो इसी के साथ मैं यह session यहाँ पर over कर रही हूं, thank you, thank you so much, have a nice day.